हेलो दोस्तों, आपका स्वागत चैनल में कहो कैसे हो आप। आज के वीडियो में हम आप लोग के साथ शेयर करने जा रहे हैं मूली की सब्जी। मूली की सब्जी सभी को बनाने आता है, लेकिन हम अपने तरीके से सूखी मसालेदार मूली की सब्जी बनाएंगे। यकीन मानिए बहुत ही लाजवाब, बहुत ही औसम सब्जी बनकर तैयार होगी। एकदम सरल विधि है। तो चलिए हम आपको ले चलते हैं अपने किचन में। तो यहाँ पे हमने गैस चलाकर कढ़ाई को रख दिया। जब कढ़ाई गर्म हो गई तो गर्म कढ़ाई में हमने डाल दिया सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। दो से तीन चम्मच आपको तेल डालना, ज़्यादा तेल नहीं डालिएगा। आप कोई भी तेल ले सकते हैं जो आप अपने किचन में यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर हम सरसों का तेल डाल दिए। आप देख सकते हैं तेल अच्छे से गर्म हो गई है, धुआं निकलने लगी है। अब इस प्रोसेस पर आपको डाल देना है हींग। हींग भी हम थोड़ा सा लाल कर लेंगे। हींग लाल हो जाए तब आप डाल दीजिए आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच यहाँ पे अजवाइन। तो तड़के को हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस हल्की सी लाल हो जाए तब आप डाल दीजिए कटे हुए लहसुन। तो सात से आठ लहसुन थे, लहसुन को हमने मीडियम साइज में कट कर लिया है। आप चाहे तो लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो लहसुन को डालने के बाद अब आपको डाल देना है आधा चम्मच लगभग अदरक, यानी अदरक को आपको कद्दूकस करके डाल देना है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए, मिला लीजिए लहसुन के साथ। तो हमने यहाँ पे लहसुन को भी हल्का सा लाल कर लिया है। अब आपको यहाँ पे डाल देना है कटे हुए प्याज। एक बड़े साइज़ के प्याज थे, प्याज को हमने मीडियम साइज़ में, छोटे साइज़ में कट कर लिया है। अगर आप छोटे प्याज ले रहे हैं ना तो आप दो प्याज ले लीजिएगा। तो आप एक बार इस तरीके से लहसुन प्याज डालकर मूली की सब्ज़ी बनाइए, बहुत ही गजब का टेस्ट आएगा। और प्याज को हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस हल्का सा कच्चापन निकाल देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्याज को हमने ज़्यादा लाल नहीं किया है। अब आपको यहाँ पे डाल देना है कटी हुई मूली और थोड़े से आलू। यहाँ पर हम आलू का भी यूज करें हैं और आलू में आपको नया आलू लेना है जो इस समय मार्केट में मिल रही है। तो मूली को भी हमने अच्छे से छील लिया, साफ़ कर लिया और आलू को भी हमने अच्छे से धो लिया था पानी से। और मूली और आलू को हमने दोनों को हमने एक साइज़ में कट किया है और मूली की अपेक्षा हमने आलू की मात्रा थोड़ी सी कम रखी है। मूली और आलू को हमने अच्छे से पानी से धो लिया था, साफ़ कर लिया था और छोटे साइज़ में हमने कट किया जल्दी से मूली और आलू पक जाए है। इस तरीके से आपको मूली और आलू को कट कर लेना है और अच्छे से मिला लीजिए। मिक्स होने के बाद आपको डाल देना है स्वाद के हिसाब से नमक। नमक डालने से मूली और आलू जल्दी से पक जाएंगे। नमक हमने डाल दिया है। अब आपको डाल देना है आधा चम्मच लगभग हल्दी पाउडर। छोटे चम्मच से आधा चम्मच लगभग आपको डाल देना है गरम मसाला। गरम मसाला आपको ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है, आधा चम्मच लगभग डालिए। और आधा ही चम्मच यहाँ पर हम डाल देंगे धनिया पाउडर। मसाला डालकर फिर आप आलू और मूली को अच्छे से मिला दीजिए। अभी यहाँ पे हमने गैस को लो टू मीडियम किया है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आप क्या करेंगे, कढ़ाई को ढक देंगे और स्लो फ्लेम पे मूली और आलू को पकने देंगे। लेकिन बीच में आपको एक से दो बार चलाकर चेक कर लेना है। तो यहाँ पे हमने मूली और आलू को ढककर अच्छे से स्लो फ्लेम पे पका लिया है। इसे एक बार चला देंगे।
इस तरीके से चलाने के बाद आपको आलू और मूली को कट करके मैश करके देख लेना। अगर कच्ची लगे तो ढककर थोड़ी देर के लिए और पका लीजिए। आप देख सकते हैं आलू भी अच्छे से पक गई है, मूली भी अच्छे से पक गई है। अब इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे। यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, टमाटर को हमने कद्दूकस कर लिया है। तो आपको टमाटर को कट करके नहीं डालना है, टमाटर को कद्दूकस करके ही डालना है। टमाटर को हमने मिक्स कर लिया। अब आपको डाल देना है ऊपर से मूली के पत्ते। मूली को आप, मूली के पत्ते को आप अच्छे से धो लीजिए, फिर बारीक कट कर लीजिए। और मूली के पत्ते डालकर आपको चलाना नहीं है, इसे प्लेट से ढक दीजिए स्लो फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट के लिए। मूली के पत्ते हल्के से गल जाएं, सॉफ्ट हो जाएं। तो प्लेट से हमने कढ़ाई को पूरे डेढ़ मिनट के लिए ढक दिया था। आप देख सकते हैं यहाँ पे पत्ते जो है हल्के से गल गए हैं। तो एक बार इसे फिर चला देना है, ऊपर नीचे कर देना है। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मूली के पत्ते को अच्छे से मिक्स कर लिया, आप देख सकते हैं। अब आपको तीखापन, स्पाइसीपन देने के लिए डाल देना है लाल मिर्च का पाउडर। जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से आप लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिएगा। अब आपको डाल देना है अमचूर पाउडर यानी मैंगो ड्राई पाउडर। एक चम्मच से थोड़ा सा हमने अमचूर पाउडर डाल दिया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि मूली की सब्जी है। तो सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आपको क्या करना है, कढ़ाई को प्लेट से ढक देना है। गैस को तेज़ बिल्कुल नहीं करिएगा, गैस को आपको स्लो ही रखना है। तो कढ़ाई को हमने प्लेट से ढक दिया एक मिनट के लिए। एक मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे हम मूली के पत्ते को भी अच्छे से पका लेंगे। तो आलू और मूली को हमने अच्छे से पहले से पका लिया था और मूली के पत्ते को भी हमने थोड़ी देर के लिए पकाकर सॉफ्ट कर लिया। तो आलू मूली की बहुत ही चटपटी टेस्टी सब्जी बनकर मसाले वाली तैयार है। पानी डालने की आपको ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से आप सब्जी बनाइए, रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए या फिर लंच बॉक्स में दीजिए, सभी को बहुत ही पसंद आएगी, औसम लगेगा। बड़े तो बड़े क्या, छोटे बच्चे भी बहुत ही प्यार से खाएंगे। तो आप इस तरीके से मूली की मसालेदार सूखी सब्जी बनाइए और प्यारे प्यारे कमेंट के जरिए हमें ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कर दीजिए, लाइक वाले बटन को ज़रूर क्लिक करिए। हमारे चैनल पर आए चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।